गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल eduka पे। आज हम आपके लिए डिजीज़ पार्ट टू लेके आए हैं। हमने पार्ट वन में आपको समझाया था, डिजीज़ का इंट्रो दिया था, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज बताई थी और साथ में वायरस से होने वाली डिजीज़ के बारे में बताया था कि उन डिजीज़ के नाम क्या है, कौन से वायरस उनके लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्या उनके जो है किस बॉडी पार्ट पे इफेक्ट करते हैं और क्या उनके सिम्टम्स हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी पढ़े थे हमने इंपॉर्टेंट Diseases के बारे में। आज की इस वीडियो में हम बैक्टीरिया से होने वाली, फंगस से होने वाली और प्रोटोजोआ से होने वाली डिजीज़ की बात करेंगे। उनके बारे में बड़ी डिटेल में समझेंगे, कौन से वो पैथोजन, कौन से उनके जो है बैक्टीरिया और कौन से उनके माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो डिजीज़ कॉज करते हैं और साथ में उनके क्या सिम्टम्स हैं। इसलिए इस वीडियो को ध्यान से आखिरी तक देखें। तो सबसे पहले हम बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। पहले तो आप ये समझ लीजिए, जो बैक्टीरिया से जो बीमारी होती है वो इतनी ज़्यादा खतरनाक नहीं होती वायरस के मुकाबले, क्योंकि वायरस तो कुछ अजीब सा ही जीव होता है जो बाहर जो है मुर्दा होता है, अंदर जाके जीवित हो जाता है, बहुत ही अजीब सा जीव होता है हमारा वायरस। जबकि जो बैक्टीरिया बहुत ही सिंपल सा है, ये एक प्रोकैरियोटिक जीव है हमारा। प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक हमने आपको cell वाले चैप्टर में समझाया था। और इसकी cell वॉल होती है, बैक्टीरिया की हमारी cell वॉल होती है, जिसके कारण इसको मारना बहुत ही आसान होता है, इससे लड़ना बहुत ही आसान होता है। एंटी एंटी बैक्टीरिया बनाना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। इसके लिए कि क्या करना होता है, सिंपल सी बात है, इसकी अगर ये जो हमारी इसकी cell वॉल है, सेलुलस की बनी जो cell वॉल है, अगर cell वॉल कोई तोड़ दिया जाए तो बैक्टीरिया के अंदर का सारा सामान बाहर निकल आएगा, सारे ऑर्गेनल्स बाहर निकल आएंगे और बैक्टीरिया मर जाएगा। इसलिए सिर्फ cell वॉल को तो ऐसी दवाइयाँ बनाई जाती हैं जो cell वॉल को तोड़ दे और जो है बैक्टीरिया ख़त्म कर दे। इसमें मेजरली जितनी भी हमारी बीमारियां हैं बैक्टीरिया से होने वाली, सबके लिए जो बेसिक वैक्सीन बनती है हमारी या बेसिक जो दवाई बनती है वो सेम होती है, उसमें थोड़ी सी वेरिएशन कर देते हैं हर एक बीमारी के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम शुरुआत करते हैं अपनी पहली बीमारी से, कोलेरा से। जो कोलेरा बीमारी है इसका बहुत ही बड़ा एपिडेमिक फैला था, खासकर इंडिया में। इंडिया में सबसे ज़्यादा बड़ा एपिडेमिक फैला था कोलेरा का भी और पोलियो, दोनों ही बहुत भयानक रूप से फैल गई थी अंग्रेज़ों के टाइम में, क्योंकि दोनों ही बीमारियां जो हैं गंदे पानी से होती हैं, गंदे पानी या फिर कंटेमिनेटेड फूड से फैलती हैं दोनों बीमारियां। और उस समय इतना ज़्यादा हाइजीनिक का हाइजीन का इतना ज़्यादा ध्यान रखा नहीं जाता था। हमारी जब जैसी ही इंडिपेंडेंस मिली थी और इंडिपेंडेंस से पहले का प्री इंडिपेंडेंस का जो पीरियड था उसमें इतना हाइजीन का ध्यान नहीं रखा जाता था, क्योंकि गरीबी इतनी थी, इतना ज़्यादा स्वच्छ पानी सबके घरों पे पहुंचा दिया जाए ऐसा मुमकिन नहीं था उस दौरान, ठीक है। और इसके जो सिम्टम्स होते हैं कोलेरा के वो होते हैं कि ये जो आपको वॉमिटिंग आने लग जाती है, इंटरेस्ट पेट में दर्द होने लग जाता है, बहुत ही भयानक दर्द, लूज मोशन हो जाते हैं, ठीक है ना। लूज मोशन होते हैं उसको लूज जो है स्टूल भी कहते हैं।
आपको लूज स्टूल किया जाए या फिर लूज तो फिर इसका मतलब लूज मोशन हो गया। स्टूल का मतलब होता है आपका एक्सक्रीशन जो होता है, यूरिन जो आपका एक्सक्रीशन होता है जो आप लेटरिन में जाके निकालते हैं उसको स्टूल कहा जाता है। कई बार स्टूल से कैसे बीमारियों की जांच भी करी जाती है। अच्छा, और इसका जो बैक्टीरिया है हमारा विब्रो कोलेरा बैक्टीरिया है। इसमें आपको बस विब्रो याद करने की जरूरत है क्योंकि कोलेरा तो आपको कोलेरा से पता चल ही रहा है। फिर आता है हमारा डिप्थीरिया वायरस, डिप्थीरिया बैक्टीरिया। ये डिप्थीरिया की जो बीमारी होती है ये जो ये कॉज होती है हमारे कॉर्निया बैक्सीलियम से, ठीक है ना, कॉर्निया बैसिलम से ये कॉज होती है। और ये ना हमारे थ्रोट को अटैक करती है, ठीक है। ये थ्रोट जो होता है ना हमारा गला, इस पर अटैक करती है, स्वेलो हो जाता है, हमें जो है सांस लेने में प्रॉब्लम होने लग जाती है, बुखार हो जाता है। मेन जो अगर एग्जाम में पूछा जाए इसके सिम्टम्स में तो ये थ्रोट पे अटैक करती है, सोर थ्रोट हो जाता है आपका। और जो है अगर ऑर्गन पूछा जाए किस ऑर्गन पे अटैक करता है तो थ्रोट लिख के आना है। फिर हमारा वूपिंग कफ आता है। अच्छा, वैसे ये तीन बीमारी है ना हमारी, डिप्थीरिया, हमारा वूपिंग कफ और टेटनस, ये तीनों का जो बैक्टीरिया होता है वो थोड़ा बहुत सेम सा होता है। इसे सिर्फ एक ही दवाई से तीनों का इलाज हो सकता है। एक ही वैक्सीन से बच्चों को अगर एक ही वैक्सीन दे दी जाए तो तीनों का इलाज, तीनों बीमारियों से बचा जा सकता है। ये एक मल्टीपर्पज़ वैक्सीन होती है, डी पी टी वैक्सीन। इसके ऊपर एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर बच्चे को जब भी इन्फेंट, हर इन्फेंट को ये वाली वैक्सीन लगवाना ज़रूरी होता है, ज़रूर इसको लगवाना चाहिए ताकि इन तीनों खतरनाक बीमारियों से जो है बचा जा सके, ठीक है। इसमें जो डी होता है वो डिप्थीरिया को रिप्रेजेंट करता है, बी हमारा वूपिंग कफ को रिप्रेजेंट करता है और टी टेटनस को रिप्रेजेंट करता है। अब आप कहेंगे जो पी है, हमारा पी है वो वूपिंग कफ को कैसे रिप्रेजेंट करता है, ठीक है ना। वो इसलिए करता है क्योंकि वूपिंग कफ को का जो बैक्टीरिया का नाम है वो पेर्टुसिस है, ठीक है, इसलिए इसको कई बार बीमारी को पेर्टुसिस बीमारी भी कहा जा सकता है, पेर्टुसिस डिजीज भी बोला जाता है वूपिंग कफ को, क्योंकि इसके बैक्टीरिया का नाम पेर्टुसिस है। इसलिए एग्जाम में कोई कुछ भी है आपका पेर्टुसिस लिखा है या फिर आपका वूपिंग कफ लिखा है, कंफ्यूज मत हो जाना। इसका पूरा नाम होता है बोर्डेटेला पेर्टुसिस, ठीक है, बोर्डेटेला पेर्टुसिस। फिर हमारी तीसरी आती है टेटनस की बीमारी। टेटनस के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा कि आपको डराया भी जाता है बच्चों को कि टेटनस का इंजेक्शन लग जाएगा, ज़्यादा मत बोलो, ढंग से चलो, ढंग से खेला करो, जो है ज़्यादा लड़ाई मत करा करो, अगर ज़्यादा चोट लग जाए तो टेटनस का इंजेक्शन लगवाना पड़ता है। एक्चुअली में टेटनस का जो बैक्टीरिया होता है ये मिट्टी में पाया जाता है, ये सॉइल में पाया जाता है। इसका जो वेक्टर होता है ये इसका कोई एज सच कोई एनिमल वेक्टर नहीं होता है, ये सिर्फ सॉइल में पाया जाता है या फिर जो आपकी धातु की पदार्थ होती है जिस पे जंग लगा होता है, जो आपकी आयरन की नेल हो गई या फिर आयरन के जो भी चीज़ें बनी होती है जिन पे जंग लग जाता है, वहाँ पे भी ये पाया जाता है हमारे टेटनस का बैक्टीरिया। और अगर आपको कट लग जाए, किसी जो है जंग लगी हुई लोहे से कट लग जाए, तो ये बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर चले जाता है और आपको बहुत ही ज़्यादा बीमार कर देता है। अच्छा, इसको ना एक और नाम से जाना जाता है, लो जॉक के नाम से भी, जॉ लॉक के नाम से। इसको जॉ लॉक के नाम से क्यों बोला जाता है? क्योंकि टेटनस का जब बीमारी होती है तो हमारे जो जॉ होते हैं वो लॉक हो जाते हैं, वो जो है जॉ हमारे खुलने में दिक्कत करते हैं। जितनी भी हमारी बॉडी की ज़्यादातर मसल्स होती है वो कॉन्ट्रैक्ट करने लग जाती हैं, वो जो है बहुत ही ज़्यादा अकड़ जाती है मसल्स, बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है और जो है मसल्स को मूव करना मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए, जो है मुँह जबड़ा खोलना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसको लॉक जॉ या फिर जॉ लॉक डिजीज़ भी बोला जाता है टेटनस को। और इसका जो बैक्टीरिया होता है वो क्लोस्ट्रीडियम टेटनस होता है, ठीक है ना, क्लोस्ट्रीडियम टेटनी इसका नाम है। तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं कि इस बीमारी के टेटनस में आपका जबड़ा मुंह बंद हो जाता है, इसलिए क्लोज क्लोज टेट क्लोस्ट्रीडियम, और टी से इसके आपको पता ही चल रहा है, टी इसके नाम में ही है, तो क्लोस्ट्रीडियम इसका नाम हो गया इसके बैक्टीरिया का, टेटनस की बीमारी के। ये हमारी पांचवी डिजीज आती है एंथ्रेक्स। ये जो बीमारी है ये मेनली जो है जानवरों में पाई जाती है, जो हर्बीवोरस होते हैं, घास खाने वाले जीव होते हैं, हमारे फार्म लैंड के जो जीव होते हैं, फार्म डेयरी फार्म के जीव होते हैं, उनमें पाई जाती है, जैसे कि गाय, बकरी, हमारा सुअर, इन सब में पाई जाती है एंथ्रेक्स। और इसके जो कई बार पर ये ह्यूमंस में भी आ जाती है, जो हमारे जानवर होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं, उनसे ट्रांसफ़र होके ह्यूमंस में भी आते हैं। अच्छा, जो बीमारियां किसी जानवर के ज़रिए ट्रांसफ़र होती हैं उन्हें जूनोटिक बीमारियां कहते हैं, ठीक है ना। जो बीमारियां किसी जानवर से होके ह्यूमंस के अंदर पास ऑन होती हैं उन्हें जूनोटिक बीमारी कहते हैं, जूनोटिक बीमारी। और इसका जो बैक्टीरिया है वो बेसिलस एंथ्रेसियस है, बेसिलस एंथ्रेसियस। ये इसमें तो सिर्फ बेसिलस ही याद करना है, क्योंकि एंथ्रेसियस अगर आ गया तो आप एंथ्रेस से अपने आप ही पता लग जाएगा, क्वेश्चन में ही जब आंसर लिखा हो तो कोई भी टेंशन की बात नहीं होती है। बस ये बेसिलस से होता है, बस ये समझ लीजिए कि बैक्टीरिया की बीमारी है तो ये बेसिलस से होती है। फिर हमारी अगली बीमारी आती है काला अजर। ये काला अजर जो है नाम से पता चला है इंडियन बीमारी है। वैसे जितनी भी हमने आपको बीमारियां समझाई है ना, ये सब के सब या तो बहुत ही बड़ा एपिडेमिक ला चुकी हैं अपने समय में, या फिर ये जो है इंडिया में होने वाली कॉमनली होने वाली बीमारियों के नाम है। ऐसे ही जो काला अजर है ये इंडिया में बहुत ही ज़्यादा होता है और इसका जो नाम है फॉरेनर्स, इसको जो है हमारे लेस्मेनिया के नाम से भी जाना जाता है। फॉरेन में लेस्मेनिया नाम से जाना जाता है, इंडिया में काला अजर के नाम से इसको पुकारा जाता है, ठीक है। और इसका जो बैक्टीरिया होता है वो लेस्मेनिया दोनों दोनों वेनिया होता है, लेस्मेनिया दोनों वेनिया इसके बैक्टीरिया का नाम होता है काले अजर की। और इसमें क्या होता है इस बीमारी में, इसमें आपको जो है पहले तो इसमें एंथ्रेक्स के बता दूं, एंथ्रेक्स में आपके चेस्ट में पेन होने लग जाता है, ठीक है। एंथ्रेक्स में चेस्ट में पेन होता है और आपको खांसी आने लग जाती है, ठीक, खांसी, जुकाम, ये सब कुछ एंथ्रेक्स में होता है, चेस्ट में पेन और कफिंग। और अगर हम काले अजर की बात करें या फिर लेशमेनिया की बात करें तो इसमें जो है हमारे रेड ब्लड सेल्स पे अटैक करती है ये बीमारी, हमारे रेड ब्लड सेल्स और रेड ब्लड सेल्स बनाने वाले सोर्सेज पे अटैक करती है, यानी कि हमारा जो स्प्लिन हो गया, लिवर हो गया और हमारा बोन मैरो पे अटैक करती है। जैसे कि हमने आपको पहले वीडियोस में समझा रखा है कि जो इन्फेंट होता है उसमें जो लिवर बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है रेड ब्लड सेल्स बनाने में, और फिर बड़े होके फिर हमारी bone marrow, red bone marrow जो है रेड ब्लड सेल्स को बनाती है। और जो हमारा स्प्लिन होता है वो storage house of red blood cells भी होता है और graveyard of red blood cells भी होता है। मतलब ये रेड ब्लड सेल्स और उसके सोर्सेज पे अटैक करती है ये वाली बीमारी, हमारी काला अजर बीमारी। और इसकी जो सिम्टम्स होते हैं वो अनेमिया भी इसका एक सिम्टम भी होता है। वैसे तो अनेमिया के आपकी कोई डेफिशिएंसी से भी हो सकता है या फिर काला अजर से भी आपका अनेमिया हो सकता है, क्योंकि रेड ब्लड सेल पे अटैक करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको जो है रेड ब्लड सेल की कमी हो जाएगी और अनेमिया जो है रेड ब्लड सेल की कमी से होता है। फिर आता है हमारा लेप्रोसी। ये लेप्रोसी है ना, मतलब ये तो कोई भी आप यूरोपियन मूवी उठा के देख लीजिए, कोई भी एंशिएंट टाइम, मेडिवियल टाइम की यूरोपियन मूवी उठा के देख लीजिए, उसमें लेप्रोसी की बात ज़रूर करी जाती है। पहले के समय में लेप्रोसी का बहुत ही ज़्यादा खौफ था लोगों में, इतनी ज़्यादा खतरनाक ये बीमारी है नहीं जितना ज़्यादा इसका खौफ था। इसको माना जाता है कि जो भी, भी आदमी को लेप्रोसी होती है वो उसके पुराने कर्मों के कारण होती है। ऐसा अंधविश्वास फैला हुआ था यूरोप में पहले कि ये जो लेप्रोसी के लोग होते हैं जिनको लेप्रोसी हो गई उनके पुराने बुरे कर्मों के कारण हुई है या फिर भगवान का प्रकोप है, ऐसी ऊटपटांग सी जो है धारणाएं मानी गई थी यूरोप में। इसके कारण इनको सोसाइटी से अलग रख दिया जाता था। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कौन सी बीमारी के लोगों को, कौन सी बीमारी के विक्टिम्स को सोसाइटी से अलग कर दिया जाता है, सोसाइटी से डिस डिसएक्सेप्ट कर देती थी सोसाइटी, तो लेप्रोसी बीमारी होती है। इस बीमारी में क्या होता है कि जो स्किन होती है, स्किन पे जो हार्ड हो जाती है, ये स्किन पे अटैक करती है लेप्रोसी बीमारी, और आपकी जो हाथ की डिफॉर्मिटीज भी हो जाती है, आपका हाथ ऐसे रह जाता है, पूरे चेहरे से लेके आपकी पूरी स्किन जो है बहुत ही हार्ड सी स्केल सी बन जाती है, जैसे कि फिश होती है ना, फिश की स्केल्स होते हैं, वैसी कुछ कुछ आपकी पूरी स्किन पे आ जाते हैं। और इसका जो बैक्टीरिया का नाम है वो हमारा माइकोबैसिलम लेप्रिया है, ठीक है। माइकोबैक्टीरियम लेप्रेसिया इसके वायरस का, इसके बैक्टीरिया का नाम है। अभी कुछ और बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी आई है हमारे सामने। सबसे पहले तो प्लेग, मतलब सबसे फेमस बीमारी सबसे पहले प्लेग का नाम तो आप सबने सुना ही होगा, इसका एपिडेमिक फैला था। तो ये प्लेग है ना जी, एक अकेली एक्सेप्शन है जो बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है और इसका एपिडेमिक फैला था। बाकी जितनी भी हमारी एपिडेमिक फैले हैं आज तक दुनिया में, वो सब के सब वायरस के फैलते हैं। ये प्लेग ही कुछ एक एक्सेप्शन है जो जो है बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है और इसने एपिडेमिक फैला दिया था, ठीक है ना। और इसका यर्सिनिया नाम का वायरस बैक्टीरिया होता है, यर्सिनिया नाम के बैक्टीरिया जो प्लेग को फैलाता है। इसका वेक्टर कौन सा होता है? इसका वेक्टर जो है लोगों को लगता है कि रैट होता है इसका वेक्टर, है ना। आपने भी सुना होगा चूहों, प्लेग जो चूहों से फैलता है, पर एक्चुअल में प्लेग जो चूहों से नहीं फैलता, चूहों पे मौजूद फ्लीज से फैलता है, ठीक है ना। चूहों के ऊपर जो है आपकी फ्ली होती है, फ्ली यानी कि खटमल कह सकते हो या छोटा सा कीड़ा होता है फ्ली, जो है उससे फैल, उसके अंदर होता है ये हमारा बैक्टीरिया, प्लेग का यर्सिनिया बैक्टीरिया होता है, वो जो फैलाता है। और जो चूहे होते हैं वो गंदगी में घूम रहे होते हैं, इधर उधर मुंह मार रहे होते हैं, तो उन पर ये जो है फ्ली जाके चिपक जाती है। उसके बाद ये चूहे जो हम इंसानों की बस्ती में आ जाते हैं, इधर उधर घूमते हैं और फ्ली को जो वहाँ से उतर के इंसानों के बीच में आ जाती है, आपके बेड पे आ जाएगी, आपके खाने में चली जाएगी, तो गंदगी मचाएगी और बैक्टीरिया को इधर उधर फैलाएगी, ठीक है। फिर आते हैं हमारा निमोनिया। निमोनिया तो आप सबने सुना ही होगा, निमोनिया बहुत ही कॉमन सी है, इसका कोई मतलब इतने ज़्यादा खतरनाक बीमारी नहीं है, पर बच्चों को बहुत ही ज़्यादा हो जाता है निमोनिया। इसका जो है वायरस, इसके बैक्टीरिया का नाम है डिप्लोकोकस निमोनिया, ठीक है। इसको डिप्लोकोकस निमोनिया क्यों कहते हैं? क्योंकि जो इसका बैक्टीरिया होता है वो दो के पेयर्स में पाया जाता है, यानी कि वो ऐसी कुछ पेयरिंग में पाया जाता है डिप्लोकोकस निमोनिया। जगह जगह बहुत सारे जो है ऐसे दो के पेयर्स में आपके दो या फिर तीन के पेयर्स में भी पाए जाते हैं, मेनली दो के पेयर्स में। तो उसे जहाँ पे इफेक्ट करता है वहाँ पे दो दो के पेयर में पाए जाते हैं, इसलिए उसे डिप्लोकोकस नाम दे दिया गया निमोनिया, तो इसकी फैमिली का नाम हो गया। फिर हमारा सेप्टिक सोर थ्रोट भी एक बीमारी होती है, सेप्टिक सोर थ्रोट, जैसे नाम से पता चल रहा है कि सोर आपके थ्रोट पे अटैक करेगा, ठीक है ना। और इसका स्ट्रेप्टोकोकस नाम है, स्ट्रेप्टोकोकस, क्योंकि ये चेन बनाता है स्ट्रेप्टोकोकस। हमारा जो डिप्लोकोकस था वो दो के पेयर में पाया जाता है, और ये स्ट्रेप्टोकोकस ये कितनी की लंबी लंबी चेन्स बनाता है और लीनियर नहीं, आपकी जो है ब्रांचेस भी निकलने वाली चेन्स बनाता है। मेन बात है कि चेन्स बनाता है, इसको इसका नाम स्ट्रेप्टोकोकस नाम रखा गया है, स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया।
और ये थ्रोट पे अटैक करता है, मतलब गले पे, आपको जो है थोड़ा सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, स्नीजिंग, कफिंग, ये सब कुछ होगा। अच्छा, निमोनिया में तो आपको वैसे पता ही होंगे सिम्टम्स क्या, मैं फिर भी बता देता हूँ। सडन चिल आना, यानी कि बहुत ही जल्दी से ठंड लगना, कपकपी सी छूटना, उसके बाद एब्डोमिनल एरिया में पेन होना, आपकी जो है कफिंग हो जाना और स्नीजिंग होना, ये सब कुछ जो है निमोनिया के सिम्टम्स होते हैं, सब आपको पता ही है। तब निमोनिया के बारे में तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन सी बीमारी है ये। फिर हमारा ट्यूबरक्लोसिस आता है। ट्यूबरक्लोसिस जिसको टीबी भी बोल दिया जाता है शॉर्ट में, क्योंकि इंडिया में बहुत ज़्यादा कॉमनली पाया जाता है। जो ट्यूबरक्लोसिस है ये इंडिया ट्यूबरक्लोसिस का एपी सेंटर है, ये समझ लीजिए आप। इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्यूबरक्लोसिस के मरीज़ मिलते हैं। इसको जो है खांसी होने के कारण होता है, जब 2 से 3 हफ्ते तक लगातार खांसी होती है तो इलाज, इसको जांच करवाना ज़रूरी होता है, क्योंकि इसका इलाज बहुत ही आसान होता है। छोटे से एक कोर्स होता है इसका, उस कोर्स को ले लीजिए और आपका इलाज हो जाता है, इतनी ज़्यादा कोई टेंशन की बात नहीं है। पर अगर स्टेज 2, स्टेज 3 आगे की स्टेज में पहुंच जाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा पेनफुल इलाज होता है और उसकी सक्सेस गारंटी भी कम होती है हमारे ट्यूबरक्लोसिस की। इसका जो बैक्टीरिया होता है उसको माइकोबैक्टीरियम कहते हैं। इसका जो बैक्टीरिया जो इफेक्ट ये बीमारी फैलाता है उसको माइकोबैक्टीरियम कहते हैं। और जो इसकी मेडिसिन होती है उसको बीसीजी कहते हैं। ये वैक्सीन होती है इसकी, बीसीजी वैक्सीन होती है हमारे ट्यूबरक्लोसिस के बचपन में लगाई जाती है। तो बीसीजी अभी ये जो भी आपको बचपन में ही बीसीजी का इंजेक्शन लगा दिया जाता है। फिर हमारा जो है टाइफाइड आता है। टाइफाइड जो है ये तो ये भी कॉमन बीमारी है, इसको आपने सुना ही होगा, आप में से कईयों को टाइफाइड हुआ भी होगा बचपन में। ये बच्चों को ज़्यादा होती है। क्यों होती है बच्चों को ज़्यादा? क्योंकि बच्चे इधर उधर खाना खा लेते हैं, नीचे गिरा हुआ खा लेते हैं, गंद में रहते हैं बच्चे, गंद में खेलते हैं, तो ये टाइफाइड जैसी बीमारी हो जाती है। इसे कंटेमिनेटेड फूड से, कंटेमिनेटेड वाटर से और आपकी जो हाउस फ्लाई होती है उससे भी होता है। जितनी भी बीमारी होती है जो कंटेमिनेटेड वाटर और कंटेमिनेटेड फूड से होती है, उसमें हाउस फ्लाई तो आप समझ लीजिए वो तो एडिशन में आएगी ही आएगी। क्यों? क्योंकि जो हाउस फ्लाई होती है वो गंद में बैठती है और फिर आपके खाने पर भी बैठती है, गंद में भी और खाने में भी बैठती है, तो खाने को अपने आप ही वो गंदा कर देती है हाउस फ्लाई। इससे कभी भी ऐसी दुकान से नहीं खाना चाहिए, ऐसी दुकान से मिठाई नहीं खरीदनी चाहिए जहाँ पे मक्खियाँ भिन रही हो, वरना आपको टाइफाइड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है। और इसके जो वायरस होता है, इसका जो बैक्टीरिया होता है उसको सैल्मोनेला टाइफी कहते हैं। सैल्मोनेला टाइफी इसके बैक्टीरिया का नाम होता है। अच्छा, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं? इसके सिम्टम्स वही लूज मोशन होना आपका, लूज मोशन, एग्जाम में लूज मोशन लिख कर नहीं आएगा, एग्जाम में लूज स्टूल लिख के आएगा। स्टूल मतलब आपके जो लैट्रिन ही होती है, इसलिए एक्सक्रीशन ही होता है आपका, इसलिए लूज स्टूल लिख के आता है इसके लिए, ठीक है। और इसमें जो है पेट में दर्द होना, फीवर होना, बाकी सब तो नॉर्मल से ही है। लूज मोशन मेन होता है इसका टाइफाइड का।
फिर आपका आता है साइफिल्स। अच्छा, टाइफाइड की ना एक वैक्सीन भी है, ठीक है, वो भी एग्जाम में आजकल पूछने लग गए हैं। टैब करके एक वैक्सीन आती है इसकी, ठीक है, टैब करके, वो भी बचपन में आपको लगवानी ज़रूरी होती है, फिर आपका टाइफाइड नहीं होता है। ये ज़्यादातर आजकल तो लेटेस्टली लगने लग गई हैं, पहले की नहीं लगी होती है, पहली जनरेशन इसमें तो उन्हें टाइफाइड होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। फिर हमारा साइफिल्स आता है, जो आखिरी की जो दो बीमारियां हैं बैक्टीरिया से होने वाली, साइफिल्स और हमारा गोनोफे-, गोनोरेरा, ये दोनों के दोनों सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होने वाली बीमारी है। जो साइफिल्स होती है हमारी बीमारी, इसलिए कॉन्टैक्ट से भी होती है और एक्सट्रीम कॉन्टैक्ट से लिखा होता है आपके कोई भी बुक उठा हुई है तो एक्सट्रीम कॉन्टैक्ट से या फिर आपके सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से होती है साइफिल्स। और इसका जो बैक्टीरिया होता है ये, ये ट्रेपोनेमा बैक्टीरिया होता है आपका, ट्रेपोनेमा प्लेडिमम बैक्टीरिया होता है। और ये जो क्या इफेक्ट करता है आपके एब्डोमिनल एरिया को इफेक्ट करता है ये साइफिल, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, ये जो है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड होती है तो एब्डोमिनल एरिया पे ही इफेक्ट करता है, वहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है। ये पेनफुल नहीं होती इतनी, पर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है आपके एब्डोमिनल एरिया में। फिर आपका गोनो, फिर आपका आता है गोनोरेरा, ये जो बीमारी होती है ये भी सेक्सुअली ट्रांसमिट हो जाती है और ये भी आपके यूट्रस पे इफेक्ट करती है। यूट्रस पे बहुत ज़्यादा, ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है। हमारी साइफिल तो पेनफुल नहीं थी, ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है आपके यूट्रस पे या फिर आपके पूरे एक्सक्रीटरी सिस्टम पे बहुत ज़्यादा पेन होने लग जाता है इस बीमारी में, ठीक है ना। और नाइसेरिया इसके बीमारी, इसके बैक्टीरिया का नाम है, नाइसेरिया इसके बैक्टीरिया का नाम है। इसके सिम्टम्स तो मैंने आपको बता ही दिए, किस बॉडी पार्ट पे ये इफेक्ट करते हैं ये भी बता दिए। इसी के साथ में हमारा बैक्टीरिया का खत्म हो गया। अब हम आगे अपने फंगस का और अपने प्रोटोजोआ का पढ़ते हैं। अब हम प्रोटोजोआ से होने वाली कुछ बीमारियों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारी मलेरिया आती है। मलेरिया तो मतलब मान लो ह्यूमंस का दुश्मन नंबर वन है। जब से ह्यूमंस ने अर्थ पे जन्म लिया है, जब से मलेरिया से लड़ ही रहे हैं ह्यूमंस, ठीक है ना। जो पाया गया है सबसे पुराना जो मलेरिया का पाया गया है हमारा प्रोटोजोआ, वो जो millions and millions years ago का है, मिलियंस ईयर्स का है, यानी कि जब ह्यूमंस आए भी नहीं थे, जब डायनासोर्स भी नहीं आए थे, उससे पहले जो एक मच्छर जो फॉसल बन चुका था, उस फॉसल्स में से हमें मलेरिया का जो है प्रोटोजोआ मिला है। इसका नाम होता है हमारा प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम जो है मलेरिया के प्रोटोजोआ का नाम है। और इसकी जो डिस्कवरी करी थी सबसे पहले वो हमारे रोनाल्ड रॉस ने करी थी। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है। ये आपकी एनसीईआरटी में भी गिवन है और कई हर जगह कई कई एग्जामों में आ चुका है रोनाल्ड रॉस।
तो इन्होंने क्या किया था, इनसे पहले, इनकी डिस्कवरी से पहले लोग माना करते थे कि जो मलेरिया है वो गंदी हवा से फैलता है, बैड एयर से फैलता है मलेरिया। ये पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने जो है किसी मच्छर को काट के उसके स्टमक से खून निकाल के सैंपल को ऑब्जर्व किया था कि जो इसके अंदर सैंपल है इसके अंदर एक प्रोटोजोआ है जो जो है हमारा मलेरिया की बीमारी को फैला रहा है। मतलब क्या होता है कि जो स्वस्थ आदमी होता है उसके ऊपर जब पहले अगर उसके ऊपर हमारा मच्छर काट के चले जाएगा तो कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर किसी बीमार, किसी आदमी को पहले से मलेरिया है और फिर उसको मच्छर काट के चले जाएगा तो मच्छर जो है वेक्टर बन जाएगा। उस केस में जो मच्छर वेक्टर बन जाएगा और उसके बाद फिर वो किसी स्वस्थ आदमी को काटेगा तो वहाँ पे जाके वो बीमारी को फैलाएगा, ठीक है। और ठीक है ना, इसके बारे में इतना ही जानना जरूरी है। और फिर इसके सिम्टम्स क्या होते हैं कि आपको सडन चिल होने लग जाएगी। पहले तो इसका एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है, कुछ टाइम का इनका इंक्यूबेशन पीरियड होता है, उस समय कोई भी सिम्टम्स नहीं दिखाई देंगे। और बाद में जब इंक्यूबेशन पीरियड पूरा हो जाता है तो आपको सडन चिल होने लग जाएगी, आपको वॉमिटिंग होने लग जाएगी, पेट में दर्द होने लग जाएगा, ये सब कुछ इसके सिम्टम्स होते हैं हमारे मलेरिया के। और जो मच्छर इसको फैलाता है वो फीमेल एनेफिला होता है, फीमेल एनेफिलस नाम का ये मच्छर होता है। ये जो है इस बीमारी को सबसे ज़्यादा फैलाने, इस बीमारी को फैलाता है, ठीक है ना। ये इसका कैरियर होता है और फीमेल ही होता है, जैसे हमारे डेंगू में फीमेल होता है, इसमें भी ये फीमेल ही होता है। जो हमारी दूसरी बीमारी आती है गियार्डियासिस, जो कि हमारे गियार्डिया नाम के वायरस से, गियार्डिया नाम के प्रोटोजोआ से होती है। इसके बारे में एग्जाम में इतना ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है, इतने क्वेश्चंस नहीं आते, पर ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि फर्स्ट प्रोटोजोआ था जो कि फाइंड किया गया था, ठीक है ना। ये हमारे मलेरिया से पहले फाइंड किया गया था। सबसे पहले जो प्रोटोजोआ इंसानों को मिला था वो हमारा गियार्डियासिस होता है और इसका जो प्रोटोजोआ का नाम है गियार्डिया इंटेस्टाइनलिस है, ठीक है ना। नाम से ही पता चल रहा है कि इंटेस्टाइन पे अटैक करता है, स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है उस पर अटैक करता है। और इसकी सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके ज़्यादा खास कोई सिम्टम्स नहीं होते। जो हमारी स्टूल होती है वो बहुत ही ज़्यादा बल्कि और बहुत ही बदबूदार निकल के आती है इस बीमारी के दौरान। बस ये जानना जरूरी है आपके लिए कि ये फर्स्ट प्रोटोजोआ जो फाइंड किया था वो हमारा गियार्डियासिस था। उसके बाद हमारा ट्रायोसोमेनिया आता है, ठीक है ना, ट्रायोनोसोमेनिया आता है। ये जो बीमारी है इसको जो है स्लीपिंग डिसऑर्डर भी कहा जाता है। जैसे कि आपको सोमेनिया से ही नाम पता चल रहा होगा, जैसे इंसोमेनिया होता है, ऐसे हमारा इसको अफ्रीकन स्लीपिंग डिसऑर्डर भी कहा जाता है, अफ्रीकन स्लीपिंग डिसऑर्डर।
या फिर गाम्बिया डिसऑर्डर भी, गाम्बिया की ये बीमारी को भी बोला जाता है, गाम्बिया स्लीपिंग डिजीज़ भी इसको बोला जाता है, या फिर अफ्रीकन स्लीपिंग डिजीज़ इसको बोला जाता है, क्योंकि ये जो पाई गई थी सबसे पहले गाम्बिया में पाई गई थी। गाम्बिया जो कि अफ्रीका का एक देश है, वहाँ पर ये पाई गई थी। और इसका जो वायरस, इसके जो प्रोटोजोआ का नाम है वो इससे ही मिलता जुलता है, याद करने की भी जरूरत नहीं है आपको। ट्राइनोसोमा, ट्राइनोसोमा इसके, इसके जो है प्रोटोजोआ का नाम है। ये कहाँ पे अटैक करता है? जितने भी हमारे, जितने भी ये पैथोजेंस हैं सबके सब आपके स्टमक पे ही अटैक करेंगे, स्टमक और इंटेस्टाइन के एरिया में ही अटैक करेंगे और वही इनके सिम्टम्स होंगे। आपके जो है लूज स्टूल आना और आपके जो है पेट में दर्द होना, एब्डोमिनल एरिया में दर्द होना, ये सब इस सब के सिम्टम्स होंगे हमारे। फिर हमारा चौथा आता है जो आखिरी प्रोटोजोआ है हमारा, हमारा एमोबियासिस प्रोटोजोआ, ठीक है। एमोबियासिस ये बीमारी का नाम है और इसके जो प्रोटोजोआ का नाम है वो एंटोमोएबा, एंटोमोएबा इसके प्रोटोजोआ का नाम है, एंटोमोएबा इसके प्रोटोजोआ का नाम है। और ये भी हमारे जो एब्डोमिनल एरिया पे ही इफेक्ट करता है और इसके कारण जो है खाने में हमें दिक्कत होने लग जाती है और लूज स्टूल आ जाते हैं और पेट में प्रॉब्लम होती है। इसी के साथ हमारे प्रोटोजोआ कंप्लीट हो गए। अब हम फंगस के बारे में पढ़ते हैं। अब कुछ फंगल डिजीजेस के बारे में पढ़ेंगे। वैसे जो फंगस होती है ना वो इतनी ज़्यादा खतरनाक प्राणी है ही नहीं, फंगस तो बल्कि उपयोगी प्राणी है हमारा, ठीक है ना। फंगस से तो हम कई सारी जो है मेडिसिन्स बनाने में यूज़ करते हैं, फंगस को खाने में भी यूज़ करते हैं। फंगस बहुत ही फ्रेंडली जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है हमारा, यहाँ तक कि मशरूम, यीस्ट, ये सब भी हमारे जो है फंगस ही होते हैं। पर कुछ बीमारियां भी कभी कभार हो जाती हैं। वैसे तो हमारी जो बॉडी होती है ना वो एंटी फंगल जो है बाय नेचर ही होती है। इसमें जो हमारी बॉडी में लेयर होती है वो एंटी फंगल होती है, फंगस को अंदर जाने नहीं देती। इससे बहुत ही रेयर चांसेस में इंसानों को फंगल डिजीजेस होती हैं। पर कभी कभार हो जाती है कि भाई कट लग गया या काफ़ी देर तक जो है किसी गर्म पानी में रह गए तो किसी ना किसी वजह से हो जाती हैं। और जितनी भी ये बीमारियाँ होती हैं, फंगस होती हैं, वो स्पोर्स से फैलती हैं हवा में, वो स्पोर्स अपनी रिलीज़ करती हैं। हमारा जो मशरूम होता है वो भी आपको पता ही है, वो स्पोर्स रिलीज़ करता है और उसी से वो आगे जाके फैलती है। अगर स्पोर्स हमारी ह्यूमन बॉडी पर लग जाए, किसी कट पे लग जाए, हमारी जो डिफेंसिव लेयर है उसके अंदर चले जाए, जब जाके हमें फंगल इन्फेक्शन होता है। सबसे पहला रिगवॉर्म इन्फेक्शन आता है हमारा, जो कि हमारा ट्राइचोफेटन से होता है। ट्राइचोफेटन नाम का एक फंगस होता है। हमारा रिगवॉर्म भी और हमारा एथलेटिक फूड भी ट्राइचोफेटन नाम के फंगस से ही होता है, ठीक है ना। नाम में तो इसका वॉर्म आ रहा है, पर ये कोई वॉर्म नहीं है, ये कोई कीड़ा नहीं है, कहीं आप कंफ्यूज हो जाए। कई बार कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में इसको पूछ लिया जाता है कि रिगवॉर्म कौन से पैथोजन से होता है हमारा, क्या वो फंगस से होता है, क्या हम प्रोटोजोआ से होता है, क्या बैक्टीरिया से या वायरस से। तो आपको लिख के आना ये फंगी फंगल डिजीज है, ठीक है ना।
और इसकी जो क्या होता है इसमें सिम्टम्स क्या हैं इसके, कि आपकी जगह जगह पे स्किन पे स्वेलिंग होने लग जाएगी। वो फंगस का आपको पता ही है, फंगस इन्फेक्शन अलग से दिखाई देने लग जाता है, तो स्किन पे अटैक करता है, ये किसी भी इंटरनल ऑर्गन पे अटैक नहीं करता है। स्किन अगर एग्जाम में पूछा जाए कौन सा ऑर्गन पे अटैक करता है, स्किन पे करता है। तीनों के तीनों ही फंगस हमारे सिर्फ स्किन पे अटैक करते हैं, ठीक है। और जो एथलेटिक फुट है, नाम से पता चल रहा है ये फुट पे अटैक करते हैं। जो हमारी फुट की फिंगर्स होती हैं उनके बीच में स्वेलिंग सी होने लग जाती है, फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं फुट की फिंगरों के बीच में। और ये कैसे होता है, इसको स्प्रेड स्प्रेड होने का क्या रीज़न होता है कि आप जो है वेट मैट्रेसेस पे, जो है कालीन पे, या जो गंदी कालीन हुई है, धुली नहीं है सालों सालों से, उसके नीचे कूड़ा जमा होता जा रहा है, अगर आप उस पर खड़े हो जाते हो तो वहाँ से भी फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। या फिर आप बहुत ज़्यादा पसीनों में बहुत दौड़ लगा रहे हो, पसीने आ रहे हैं आपको पैरों में, तो या फिर मोज़े नहीं बदलते आप, एक ही मोज़ों को जो है बिना धोए पूरे हफ्ते हफ्ते लगा देते हैं, तो ये हमारे एथलेटिक फुट नाम की बीमारी हो जाती है, ठीक है ना। इसका नाम एथलेटिक इसलिए रखा गया क्योंकि ये एथलीट्स को ज़्यादा होती है, वो जो है बहुत ज़्यादा दौड़ लगाते हैं, जूते पहनते हैं, पसीने आते हैं उनको, इसलिए उन्हें एथलेटिक फुट होने का ज़्यादा खतरा होता है, इसलिए इसका नाम डिराइव हुआ है। फिर हमारी धोबी इच चाहिए, धोबी इच नाम से पता चल रहा है कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन सी, बहुत ही कुछ भी छोटी सी बीमारी है, आपको बस खुजली होने लग जाती है पूरे शरीर में। ये किसी भी पर्टिकुलर फंगस से नहीं होती, जब कई सारी सेवरल फंगस हमारे बॉडी पे अटैक करती है उसके कारण ये बीमारी हमारी हो जाती है धोबी इच। इसके सिम्टम्स वही है, पूरे शरीर पे खुजली हो जाना। इसका नाम धोबी इच इसलिए रखा है क्योंकि जब आप अपने कपड़े पहले के समय में धोबी को देते थे, वो जो धोबी जो है जगह जगह से फंगस कलेक्ट करवा के आपके कपड़े साफ तो पता नहीं क्या करता था, गंदे होकर लाता था, अलग अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म और उठा के ले आता था, और उसी के कारण जो खुजली मचने लग जाती थी। बोलते ना गंदे कपड़ों से खुजली मचने लग जाती है, बिना धुले कपड़े पहनने से खुजली मचने लग जाती है, तो वो धोबी इची होती है, सेवरल फंगस के इफेक्ट से होती है। इनमें से कोई भी आपकी जो है कोई डेंजरस बीमारी नहीं है, सिंपल सी बीमारी है। चलिए यहाँ पे हम अपना फंगस कंप्लीट करते हैं, तीन ही इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद अब हम कुछ वॉर्म्स की बीमारियां पढ़ लेते हैं। अब हम आपको जो है वॉर्म से होने वाली डिजीज़ के बारे में बोलेंगे, जिसको हेलमेंथिक डिजीज़ भी बोला जाता है। हमको जितनी भी वॉर्म से होती है उनको हेलमेंथिक डिजीज़ भी बोला जाता है। ये तीन ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें से पहले आती है आपकी एस्क्रियासिस, जो कि आपकी एस्क्रियासिस लुम्ब्रिकोइड से होती है। एस्क्रियासिस लुम्ब्रिकोइड से आपकी एस्क्रियासिस बीमारी होती है। उसके बाद आती है आपकी फिलेरियासिस। जो फिलेरियासिस है इसको एलिफेंटेसिस भी बोला जाता है, ठीक है ना। या तो आप इसको फिलेरियासिस एग्जाम में पूछा जाएगा या फिर एलिफेंटेसिस पूछा जाएगा।
और ये जो बीमारी होती है किस वॉर्म से होती है, ये हमारी वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी नाम का वॉर्म होता है उससे होती है। वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी नाम के वॉर्म से हमारी एलिफेंटेसिस बीमारी होती है। इस बीमारी में क्या होता है, आपकी जो टांगें होती है मोटी हो जाती हैं, हाथी जैसी दिखाई देने लग जाती है। जो स्किन होती है, स्किन के अंदर ही जो हमारे वॉर्म घुस जाते हैं और वहाँ जाके उसकी टांगों को बहुत ही ज़्यादा मोटा कर देते हैं, स्किन को बहुत ज़्यादा फुला देते हैं, ठीक है, कि एलिफेंट जैसा दिखने लगे। और ये फैलता किससे, इसका वेक्टर जो है मॉस्किटोज होते हैं। मॉस्किटो के बाइट करने से ये हमारे बॉडी में लार्वा चले जाते हैं, लार्वा बाद में जाके बड़े होकर इंसेक्ट बन जाते हैं, खा खा के वो और न्यूट्रिशन मांगते हैं बॉडी से और वो और देता चले जाता है और टांगें मोटी हो जाती हैं हमारे फिलेरियासिस में। उसके बाद जो एस्केरियासिस था हमारा, इसमें नॉर्मल सी बीमारी है जिसको कहते हैं पेट में जो है ना छोटे छोटे कीड़े टाइप से हो जाना, और ये जो है आपके जो है पेट में इफेक्ट करते हैं, ठीक है ना, आपके वॉमिटिंग आना, ये सब कुछ होना, ये सब कुछ जो है एस्केरियासिस से जुड़ा हुआ होता है। ये फैलता किससे है, ये कॉकरोचेस से फैलता है या फ्ली से फैलता है, जो आपकी हाउस फ्लाई होती है उससे फैलता है, ये कॉकरोचेस और हाउस फ्लाई से। तो ये हमारा आता है टाइनियसिस। जो टाइनियसिस है ये एक टेप वॉर्म की बीमारी होती है, इसको टेप वॉर्म भी लिखा जाता है, इसको टेप वॉर्म लिख देते हैं या फिर ये इसको टाइनिया नाम का जो है वॉर्म लिख देते हैं। टाइनियसिस जो है टाइनिया या फिर टेप वॉर्म से होती है, ठीक है। और ये जो है पतले पतला सा लंबा सा जो है वॉर्म होता है, बहुत ही ज़्यादा पतला सा थिन पेपर जितना पतले थिन वॉर्म होता है, आप लंबा होता है बहुत, काफ़ी लंबा होता है और आपकी इंटेस्टाइन में ये घूमता रहता है, आपके इंटेस्टाइन में आपका खाना चुराता रहता है पेट के अंदर, ठीक है। और इससे क्या होता है, इसको ऑपरेशन करके ही निकालना पड़ता है इतनी आसानी से, वरना ये पेट में मरता नहीं है बल्कि अपने आप की मल्टीप्लिकेशन करता चले जाता है। इसको कहते हैं कि इसको काट दो तो ये दो बन जाएगा, मतलब ऐसे बहुत ही ज़्यादा अजीब सा ये कीड़ा होता है। और ये बीमारी क्या करता है, ये आपको वॉमिटिंग, आपकी जो इंडाइजेशन करना, ये सब कुछ इसका काम होता है हमारे टाइनियसिस से। और इसके जो है नाम क्या है, इसके वॉर्म का टाइनिया नाम है, ठीक है। तो ये तीन ही है, ये तीनों बड़ी आसान सी है। जो हमारी प्रॉब्लम आ रही थी ना, वो हमारी आ रही थी वायरसेस में और बैक्टीरिया में, बाद में हमारी फंगस में, प्रोटोजोआ में, और इसके बाद जो हमारे हेलमेंथिक Diseases हैं, इनमें तो कोई ज़्यादा खास प्रॉब्लम है नहीं। बेसिक बेसिक से तीन से चार हमारे नाम है, इनको याद कर लेना है। अगर आपको याद ना हो तो इसका एक प्रिंट आउट निकालें एक और अपनी दीवारों पे लगा दीजिए, रोज़ सुबह देखें, एक बार दोहराएं, आराम से अपने आप ही याद हो जाएगा, कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है।
फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम आपके सभी डाउटों को क्लियर करने की पूरी ट्राई करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और उसके साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.